सरकारी योजनाओं का मकसद होता है देश के नागरिकों को अलग अलग तरीके की financial assistance और फैसिलिटीज़ प्रदान करना। ऐसी योजनाएं उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा लाभकारी होती हैं जिन्हें रोजगार, खेती, मछली पालन और दूसरे बिजनेस में मदद की ज़रूरत होती है। आज हम बात करेंगे Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana P M M S Y, जिसमें 40% से 60% तक की Subsidy दी जाती है। ये योजना खास तौर पर मछली पालन के बिजनेस को बढ़ावा देने के लिए बनाई गई है। इस योजना का मेन उद्देश्य मछली पालन के क्षेत्र में मॉडर्न टेक्नोलॉजीज को लागू करके रोजगार के अवसरों में वृद्धि करना है। पहले हम बात करेंगे Subsidy क्या है। Subsidy Subsidy एक तरीके की financial assistance है जो सरकार के द्वारा प्रदान की जाती है, जिसे वापस नहीं करना होता है। इसका उद्देश्य बेनिफिशियर्स को अपने बिजनेस में बढ़ावा देना होता है। उदाहरण के लिए प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में किसानों को सालाना छह हजार रुपये दिए जाते हैं, जिसे तीन किस्तों में प्रदान किया जाता है। इसी तरीके से गैस Subsidy के तहत सरकार जनता को एक स्पेसिफिक अमाउंट प्रदान करती है। Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana के तहत भी आपको 40% से 60% तक की Subsidy मिलती है, जो मछली पालन के बिजनेस में इन्वेस्ट करने में मदद करती है। अब Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana के कुछ मेन उद्देश्य हैं, जैसे रोजगार के अवसर बढ़ाना। इस योजना का मेन उद्देश्य मछली पालन क्षेत्र में 50 लाख नए रोजगार उत्पन्न करना है। मछली पालन को बढ़ावा देना। देश में मछली पालन धीरे-धीरे कम हो रहा है और इसे फिर से मेन स्ट्रीम में लाने के लिए ये योजना शुरू की गई है। मॉडर्न टेक्नोलॉजीज की ट्रेनिंग और उसके यूज पर जोर दिया जाता है। अब इस योजना के कुछ Benefits भी हैं, जैसे कि Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana, इसके तहत मछली पालन बिजनेस से जुड़ी हुई कई ऐसी सुविधाएं प्रदान की जाती हैं, जैसे कि आर्थिक सहायता। इस योजना के तहत सरकार मछली पालन के लिए 5 लाख रुपए प्रति एकड़ तक की आमदनी का अनुमान करती है। इस योजना के तहत 40% से 60% तक की Subsidy दी जाती है। अगर सरकार 50 लाख रुपए प्रदान करती है तो उसमें से 20 लाख रुपए Subsidy के रूप में होंगे, जिसे आपको वापस नहीं करना होगा। जो मछली फार्मर्स हैं या फिर जो मछली पालक हैं, उनको मॉडर्न टेक्नोलॉजीज की ट्रेनिंग दी जाती है ताकि वे अपने बिजनेस को और ज़्यादा बेहतर बना सकें। तो लास्ट में अब बात कर लेते हैं, अगर आप इसको अप्लाई करना चाहते हैं तो इसकी एप्लीकेशन की प्रोसेस क्या है। सबसे पहले आपको मछली पालन जल क्षेत्र प्रमाण पत्र चाहिए होगा, जिसमें आप मछली पालन करेंगे उसका प्रमाण। एक लैंड सर्टिफिकेट चाहिए होगा, मतलब एक भूमि का प्रमाण पत्र चाहिए होगा, जिस स्थान पर आप मछली पालन करेंगे उसकी जानकारी देनी होगी। बैंक अकाउंट डिटेल्स चाहिए होंगी, जिसमें सरकार के द्वारा दिया गया पैसा जमा होगा। आधार कार्ड और पैन कार्ड रिक्वायर्ड होंगे और परमानेंट रेसिडेंस सर्टिफिकेट चाहिए होगा, मतलब स्थायी निवास प्रमाण पत्र चाहिए होगा। इस योजना में जो आवेदन होगा वो ऑनलाइन नहीं किया जाता। आवेदन फॉर्म भरने के लिए आपको अपने नज़दीकी मछली पालन विभाग, ब्लॉक या फिर जिला स्तर में जाना होगा। वहाँ से फॉर्म मिलेगा और उसे भरकर आपको जमा करना होगा। फॉर्म भरने की प्रोसेस के बारे में अगर बात करें तो फॉर्म भरने के बाद सरकार के द्वारा एक टीम आपके द्वारा दी गई जानकारी को वेरीफाई करती है। वेरिफिकेशन प्रोसेस की अगर बात करें तो टीम आपके मछली पालन के लिए बनाई गई व्यवस्था जैसे कि तालाब या फिर जो जल क्षेत्र हैं उनकी जांच करती है ताकि ये सुनिश्चित किया जा सके कि आप रियल में इस योजना का लाभ उठाने के योग्य हैं फिर या फिर नहीं। वेरिफिकेशन के बाद ही आपको सरकारी सहायता प्राप्त होती है, जिससे आप मछली पालन या फिर झींगा पालन जैसे बिजनेस को शुरू कर सकते हैं। इस योजना का मेन उद्देश्य ये है कि मछली पालन से जुड़ी हुई नौकरियों की संख्या में वृद्धि करना, मछली और मछली से जुड़े प्रोडक्ट्स के एक्सपोर्टेशन में वृद्धि करना, जिससे देश की इनकम भी बढ़ेगी। इसमें मॉडर्न टेक्नोलॉजीज का भी यूज़ होगा। इस योजना के तहत मछली पालकों को मॉडर्न टेक्नोलॉजीज और टूल्स प्रदान किए जाते हैं ताकि उनका उत्पादन बढ़ सके। पर्यावरण संरक्षण के साथ साथ मत्स्य पालन को भी बढ़ावा देना जरूरी है ताकि ये लंबे समय तक आर्थिक लाभ दे सके। अब इसकी भी कुछ कंडीशन है कि कौन-कौन अप्लाई कर सकता है इसके। इस योजना का लाभ उठाने के लिए कोई भी पर्सन आवेदन कर सकता है, इंडिविजुअल फिशरमैन कर सकता है, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स कर सकते हैं, कंपनीज कर सकती हैं जो कि fish farming से जुड़ी हुई होती हैं या फिर मछली पालन से जुड़ी हुई होती हैं। इसकी एप्लीकेशन प्रोसेस बहुत ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, बहुत ज़्यादा आसान है। इसमें किसी स्पेशल योग्यता की आवश्यकता नहीं है। लास्ट में बस मैं यही कहना चाहूँगा, Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana के माध्यम से सरकार मछली पालन के बिजनेस को बढ़ावा देने और देश के ग्रामीण क्षेत्रों में रोजगार के अवसरों में वृद्धि करने का प्रयास कर रही है। इस योजना से न केवल मछली पालन को नया जीवन मिलेगा बल्कि देश की आर्थिक स्थिति भी मजबूत होगी। अगर आप इस योजना के तहत अप्लाई करना चाहते हैं तो जल्द से जल्द अपने नज़दीकी मछली पालन विभाग से संपर्क करें और इस अवसर का लाभ उठा सकते हैं। So that's it guys for this video. I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसी टाइप की वीडियोस और देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना। Thank you so much for watching this video.